पूर्वोत्तर भारत की सुरक्षा में मोदी सरकार की सफलता। भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र को सुरक्षित और समृद्ध बनाने के लिए मोदी सरकार के सबसे बड़े वादों में से एक था और इस संकल्प के पूरा होने पर हम कह सकते हैं कि ये वादा नहीं बल्कि उपलब्धि हुई है। मोदी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक पूर्वोत्तर राज्यों का कायापलट करना था। चाहत की बात हो, सीमलेस कनेक्टिविटी की, तीव्र बुनियादी ढांचे का विकास की, शांति, स्थिरता और समावेशन या फिर आंतरिक सुरक्षा की, मोदी सरकार ने वो सब 10 सालों में दिखाया जो कई सालों में थोड़ा सा भी नहीं हुआ था। वर्ष 2014 में सत्ता में आने के बाद से आंतरिक सुरक्षा नरेंद्र मोदी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकताओं में से एक है। पिछले 10 वर्षों में गृह मंत्री राजनाथ सिंह और अमित शाह ने आंतरिक सुरक्षा की कमान संभालने के लिए कई कदम उठाए हैं, जिसके बारे में हम आज के इस वीडियो में बात करेंगे। आखिर मोदी सरकार पूर्वोत्तर भारत की सुरक्षा में कितनी सफलता बता रही है, तो चलिए शुरू करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को IANS से बात करते हुए कहा कि उत्तर पूर्व भारत में पिछले 10 साल में भारी बदलाव आया है। उन्होंने कहा कि आज पूर्वोत्तर नए भारत की सबसे बड़ी सफलता की कहानी बताई गई है। इसके अलावा पिछले एक दशक में वामपंथी उग्रवाद की हिंसा में काफी कमी आई है। मोदी सरकार ने अपनी एक्ट ईस्ट नीति की घोषणा की और साथ ही अपनी शुरुआती सालों में पूर्वोत्तर के बारे में प्राथमिकताओं को स्पष्ट किया। सरकार ने विद्रोही समूहों के साथ शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए और उनसे बातचीत के महीने में ध्यान केंद्रित किया। यहाँ तक कि सरकार ने उग्रवादियों के लिए एक व्यापक आत्मसमर्पण और पुनर्वास नीति भी शुरू की। पिछले 10 सालों में सरकार ने प्रोटोटाइप में बोडो समूह, यूनाइटेड पीपल्स फ्रंट और कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन, असम में कार्बी आंगलोंग क्लस्टर, त्रिपुरा के नेशनल लिबरेशन फ्रंट और Karbi Longri NC hills liberation front के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। सरकार के मुताबिक यूपीए काल की तुलना में मोदी सरकार के दौरान हिंसक घटनाओं में 68% की गिरावट आई है और पूर्वोत्तर में गरीबों और नागरिकों की मौत में 60% की गिरावट आई है। पूर्वोत्तर में सरकार ने सबसे महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए सभी राज्यों के जिलों से सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम हटाया है। बता दें कि 11 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को नॉर्थ ईस्ट में यह कानून आपको पास हुआ था। 1989 में जब जम्मू कश्मीर में उग्रता बढ़ी तो 1990 में भी AFSCA लागू किया गया, लेकिन पूर्वोत्तर राज्यों में लंबे समय से AFSCA हटाने की मांग के बाद इसके कई प्रावधान हटा दिए गए हैं, जहां अब त्रिपुरा और मेघालय अब पूरी तरह से AFSCA से मुक्त हैं। बता दें कि AFSCA को इसलिए हटाया गया है क्योंकि यहां उग्रवादी गतिविधियां में काफ़ी कमी आई है। Central government के मुताबिक 2014 के मुकाबले 2021 में उग्रवादी घटनाओं में चौहत्तर फीसदी की कमी आई है।
सरकार का दावा है कि पिछले कुछ वर्षों में सात हज़ार से अधिक उग्रवादियों ने आत्मसमर्पण किया है, जिसके कारण पूर्वोत्तर में शांति हो गई है और लोग वहां खुशियां मना रहे हैं। ऐसी जगह जहां दंगे बहुत होते हैं या ऐसे इलाके जहां हर वक्त आतंकी हमले होते हैं, जहां से अशांति रहती है, उन जगहों पर भी मोदी सरकार काम कर रही है। इतना ही नहीं, मोदी सरकार उन जगहों पर भी फोकस कर रही है जिसे कांग्रेस सरकार ने टाल दिया था। संक्षेप में बोलूं तो मोदी सरकार उत्तर पूर्वी क्षेत्र में सुरक्षा बढ़ाने के लिए लगातार काम कर रही है। इसमें सीमा अध्ययन से देश में नया कानून पास करना सब कुछ शामिल है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को तुरंत Subscribe ज़रूर करें। और अगर कोई टॉपिक है जिस पर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्दी पेश है एक और शानदार वीडियो के साथ।